तो यह राज की सुबह तो ऐसी हुई कि एमन भीया के चैनल पर कुछ वीडियो आई, इसको हमने देखा और देख कि वो बहुत अनेक्सपेक्टेट सी वीडियो थी शौक सा लगा कि उन्होंने जो भी वीडियो में बोला था, तो सुनके सारी चीज़े ऐसा लगा कि गलत है बट उसके बाद भी हम वेट कर रहे थे कि अलक सर का रिप्लाई आई, कि एग्जैक्ली हुआ क्या है तो अलक सर ने ये रिप्लाई के अपने चैनल पे आप देख सकते हैं कि फाइनली ये भी हो गया, ठीक है एक तरफ के ओपीनियन, नौट तृत, सुनकर लोग जेज्मेंट पास कर रहे हैं, क्या करो, शांत रहो, अब भी तो अब देख सकते हो, कि सर बोल रहे हैं कि अपने चैनल पास कर रहे हैं, तो अब देख सकते हो, ये तीन सार का स्कैम अब आज एक्सपोज होगा, जूटो के लिस्ट नहीं खतम होगी, नजाने कितनी बार लगा कि सच बच्चों को बताया है भाईया का, पर हर बार लगा कि in the end बच्चों के लिए उन्होंने भी कुछ किया है, पता नहीं एक्सर क्या बोलने वाल है, and to be very honest, I respect both of them, and let's see, एक्सर का जट वीडियो आएगा, तो उसमें वो क्या बता रहे होंगे, कौन से स्कैम की वो बात कर रहे है, तो हमें वीडियो का एक्षिली बेट करना होग कि सर आपकी इमें जैसी ही नहीं है, और हर बार मुझे लगा था कि कब तक इतने बड़े जूट चलने दे, अभी तक जो उन्होंने बोला, उससे अगर आपको PW पे या मेरे पे शक हुआ है, तो it's okay, वीडियो ऐसा था कि कोई भी विलीव कर लेगा, तो basically अलग सर ये बोल कि जो वीडियो आपने देखा, उससे स्वेफ फिल लाइक में भी PW ने गलत किया, तो it's okay, क्योंकि वीडियो ऐसा था, ठीक है, बाकी वी आर एक्चली वेटिंग फर दो वीडियो जो कि अलग सर रिलीस करने वाले है, देखते उनों उस वीडियो में वो क्या बताएंगे, आगे अलग सर बोलते हैं, यहां पोचिंग की बात हुई है सर, कुछ उपर उपर से प्रूफ दिये गया है, सब गलत साबित होंगे, सब के सब, बट उसके साथ इतना बड़ा स्कैम बाहर आएगा, आज की कोई सोच भी नहीं सकता, मेरी इंटिग्रिटी पे सवाल उठा द यह कहानी थोड़ी लंबी है, और हर मोड पे इसमें जूट ट्विस्ट स्कैम सें, आई वाज लविंग वन समवन कीम विद अफॉर्डिबल कॉस्ट, बट तब भी मुझे सच पता था भाईया का, बस लगा कि यह नहीं करना है, बच्चे हम दोनों को प्यार करते हैं, यह तोड़ना अगली YouTube बैटल लड़ना सही नहीं है, पर सॉरी, आज मेरा सबर तूटेगा, सॉरी, आज तुम सब के मन से हरोसा तूटेगा, इंसानियत पे से, मेरा प्रूफ आपको लानी पड़े, डून डून के, कोई भी प्रूफ कंक्लूसिव नहीं था, मेरी तो बाते ही काफी होंगी, तो अलग सरका यार रिप्लाई ये था, ठीक है, इसके बाद वो आएंगे, ओडिन से कनेक्ट होंगे, अपना वीडियो रिलीस करेंगे, वी अवेटिंग फॉर वीडियो, एंड तो बी वेरी होनेस्ट, इस बेसिस पे, अमन भया का जो वीडियो था, उस बे कुछ भी तुमारे पढ़ाई में हेल्प नहीं होने वाला है, एड देंड तुमारे टाइंड देस्ट होगा और फिर तुम रिग्रेट करोगे, गॉर्ड नोस में भी एड देंड दोनों से ही निकल जाएं, वी रोन नो कहां पर क्या गलती हुई या क्या है, ठीक है, बट